ह्यूमन जीनोम एक किताब की तरह होता है जिसमें 23 शीट्स ऑफ पेपर हैं। हर शीट में दो पेजेस होते हैं, एक आगे की तरफ एक पीछे की तरफ। तो मतलब 40, इस किताब में 46 पेजेस यानी कि 46 क्रोमोसोम्स हैं और 23 क्रोमोसोम पेयर्स। हर पेज पे जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है वो सारा टेक्स्ट मिलके बनाता है एक सिंगल डीएनए का मॉलिक्यूल। और एक पेज पे जो भी लिखा है वो कुछ सेंटेंसेस में लिखा होगा, जैसे एक सेंटेंस यहाँ से शुरू होके यहाँ तक होगा, दूसरा सेंटेंस यहाँ से शुरू होके यहाँ तक, कुछ ऐसे। तो ऐसे ही इस लंबे से डीएनए मॉलिक्यूल में बहुत सारे जीन्स होते हैं, बहुत सारे सेंटेंसेस होते हैं। कोई सेंटेंस बड़ा, कोई सेंटेंस छोटा, इस तरह से। ये एक सेंटेंस, ये दूसरा सेंटेंस। तो ये सेंटेंसेस होते हैं हमारी जीन्स जो कि यूनिक होती हैं। सेंटेंस बना होता है शब्दों से, वर्ड्स से। तो इस किताब के अंदर 3 बिलियन वर्ड्स या 3 बिलियन बेस पेयर्स होते हैं। प्लीज़ नोट, वर्ड्स यूनिक नहीं होते हैं। किसी भी किताब में वर्ड्स तो बार बार रिपीट होते रहते हैं, लेकिन सेंटेंसेस यूनिक होते हैं। उसी तरह बेस पेयर यूनिक नहीं है, लेकिन जीन्स यूनिक होती हैं। और वर्ड्स बनते हैं अल्फ़ाबेट से। तो जैसे इंग्लिश लैंग्वेज में तो 26 अल्फ़ाबेट्स हैं, लेकिन इंसान की जीनोम की किताब में सिर्फ 4 अल्फ़ाबेट्स हैं, ए टी जी सी। चार अल्फ़ाबेट्स ए टी जी सी से ये पूरी किताब लिखी गई है जीनोम की। ये अल्फ़ाबेट्स आपस में मिलके बनाते हैं वर्ड्स। जैसे यहाँ पे हमने वर्ड बनाया ऑल इंक्लूसिव IAS, ये तीन वर्ड्स हैं। ऐसे ही ए टी जी सी आपस में मिलकर कुछ वर्ड्स बनाते हैं, उनको हम बोलते हैं बेस पेयर। जैसे आपने ये फोटो देखी होगी कई बार मूवीज़ में, तो यहाँ पे क्या है, ये डीएनए है, डीएनए का एक छोटा सा पार्ट है। यहाँ पे ये जो एक मॉलिक्यूल है, ये है मान लो ए, मॉलिक्यूल ए, तो ये हमेशा टी के साथ जुड़ता है, ए हमेशा टी के साथ जुड़ता है। ऐसे ही जो जी मॉलिक्यूल होगा वो हमेशा सी के साथ जुड़ता है। और इस लंबी सी ये जो लैडर या चेन दिख रही है आपको जो पीछे है सपोर्ट के लिए, इसको बोलते हैं शुगर फॉस्फेट बैकबोन। जैसे मैंने लिखा ऑल इंक्लूसिव IAS, तो यहाँ पे ए, अ, अ, ल, ये सब तो अल्फ़ाबेट्स हैं, और ऊपर रेखा खींची हुई है ना, लाइन खींची हुई है इनको जोड़ने के लिए ऐसे, तो उस लाइन को बोलते हैं शुगर फॉस्फेट बैकबोन, जो आपको यहाँ पे मैंने व्हाइट कलर में दिखाई है ऐसे। ये होते हैं शुगर फॉस्फेट बैकबोन। तो आपको एग्जाम के लिए क्या ध्यान रखना है कि जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक पर्टिकुलर ऑर्डर में जुड़ते हैं। ए हमेशा, जैसे ये ए है तो ये हमेशा इसके आगे टी होगा, ठीक है, जी के आगे हमेशा सी होगा, और ये पीछे जुड़े होते हैं शुगर फॉस्फेट बैकबोन से।
तो ये बन गए हमारे वर्ड्स। अब वर्ड्स यूनिक नहीं होते हैं, वर्ड्स तो बार बार रिपीट होते रहते हैं किताब के अंदर, है ना, वर्ड्स तो पूरी किताब में रिपीट होते रहते हैं। तो ये जो थ्री बिलियन बेस पेयर हैं जो चार अल्फ़ाबेट से बने हैं, ये रिपीट होते रहेंगे, लेकिन वर्ड्स के मिलने से सेंटेंस जो बनता है वो यूनिक होता है। भाई जैसे मान लो यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा है कि ये जिस भी इंसान की जीनोम है उस इंसान की आंखें ब्लैक होंगी या आंखें ब्लू होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा होगा आईज का कलर ब्लू होगा, ऐसा कुछ सेंटेंस लिखा होगा, राइट। तो वो सेंटेंसेस होते हैं जीन्स। अब मान लो ये है मेरी जीनोम, ये मेरी जीनोम की किताब है, यह है आपके जीनोम की किताब, this is my genome, this is your genome. मेरे जीनोम में लिखा है कि आंखें ब्लू होंगी, यहाँ पे लिखा है आंखें ब्लू होंगी, तो क्योंकि मेरे जीनोम में ये जीन है इसलिए मेरी आईज ब्लू हैं। आपके जीनोम में लिखा है आंखें ब्लैक होंगी, ये जीनोम में इस तरह से लिखा है, तो इसलिए यानी कि जीन है आपके पास ब्लैक आईज की। मान लो साइंटिस्ट किसी तरह से मेरे जीनोम का ये जीन निकाल के आपके जीनोम में डाल दें, तो फिर आपकी आईज भी ब्लू हो जाएंगी। तो यानी कि सेंटेंस बाय सेंटेंस जो किताब लिखी है उसके बेसिस पे हम पूरे बने हुए हैं, ठीक है। बाल कर्ली होंगे या स्ट्रेट होंगे, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें एकदम एग्जैक्टली सभी कुछ हमारी ए टू जेड सब कुछ इस बुक किताब के अंदर लिखा होता है इन सेंटेंसेस के थ्रू। अब एक पेज पे एक सेंटेंस तो होगा नहीं, बहुत सारे सेंटेंसेस होंगे, तो एक पेज पे जितने भी सेंटेंसेस हैं उनको मिला के जो भी आपने लिखा है उसको बोल दोगे डीएनए। क्या बोलेंगे? डीएनए, राइट। अब ये सेंटेंस आपने लिखा किसके ऊपर है? किसी पेज के ऊपर। पेज को बोलते हैं क्रोमोसोम। तो इंसान की, इंसान के पूरे जीनोम में इस किताब के अंदर 46 डीएनए या 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है, समझ गए। एक पेज पे जो भी लिखा है वो होता है डीएनए। डीएनए जिस चीज पे लिखा हुआ है उस पेज को बोलते हैं क्रोमोसोम। अब मैंने आपको बताया कि पेज जो आगे पेज है वैसे पीछे पेज होगा शीट ऑफ पेपर पे, है ना, एक शीट पे दो पेज होते हैं। तो उसी तरह क्रोमोसोम्स जो हैं वो हमेशा पेयर में आते हैं। तो क्रोमोसोम पेयर्स होते हैं 23, 46 का आधा 23, तो 23 शीट्स ऑफ पेपर हैं जिनमें आगे और पीछे की तरफ दो दो डीएनएस हैं। अब जो 23 शीट्स ऑफ पेपर हैं, इन शीट्स को आपस में कंबाइन करोगे तो बन गई हमारी किताब। तो 23 क्रोमोसोम पेयर्स को ये हमारे न्यूक्लियस के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, जिनसे बनती है पूरी ह्यूमन जीनोम, ठीक है। और ये न्यूक्लियस में होता है, ये हमारा सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स हैं। क्रोमोसोम पेयर में होते हैं, ठीक है ना। पेयर का मतलब दो, तो यानी कि एक और दो। क्रोमोसोम मतलब पेजेस, और पेज के ऊपर होता है डीएनए। ये सारे जो गोल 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 दिख रहा है ये सारा डीएनए है, राइट। और डीएनए में होती है सेंटेंसेस यानी कि जीन्स। जीन्स बने होते हैं वर्ड्स से यानी कि बेस पेयर से।
और वर्ड्स बने होते हैं मॉलिक्यूल से, ए टी जी सी। अगर आप ए टी जी सी याद करने में दिक्कत होगी तो ऐसे ध्यान रखना कि जो जी है वो सी की तरह दिखता है, ये जी है, ठीक है ना, इसको हटा दो तो बन गया सी। और ऐसे ही ए और टी का अगर देखोगे तो ए का दो डंडे होते हैं ना, एक डंडा ऐसे एक डंडा ऐसे, तो ये दूसरे डंडे को ऊपर रख दो तो एक ए का तो ऐसे बन गया और ए को ऐसे बनाने की जगह ऐसे बना दो तो बन गया टी, ठीक है। तो जी सी एक जैसे और ए टी एक जैसे। तो भगवान ने जब लाइफ बनाई तो सबके लिए एक एक किताब लिखी। जैसे ये जो किताब है, इस किताब में ह्यूमन जीनोम है पूरा, ठीक है। दूसरी किताब होगी उसमें लेटेस्ट से गधा होगा, ये घोड़े की जीनोम की किताब है, ठीक है, ये किसी पर्टिकुलर बैक्टीरिया की है। तो ऐसे जितनी लाइफ फॉर्म्स होती हैं, जितनी स्पीशीज़ होती हैं, सबकी एक एक जीनोम की किताब होती है जिसमें उनका पूरा सारे जीन्स होते हैं। जीन्स मतलब सेंटेंसेस होते हैं, सेंटेंसेस से पूरी किताब बनती है। तो जीन्स से पूरा हमारा जीनोम बनता है, सेंटेंसेस से किताब बनती है, जीन्स से पूरा जीनोम बनता है। तो ऐसी पूरी लाइब्रेरी है भगवान के पास, भगवान लिखते रहते हैं किताब और नई नई स्पीशीज़ बनती रहती हैं। ऐसे आप सोच सकते हो इस चीज़ को। तो काफ़ी सिमिलैरिटी होती है, ठीक है। सारी किताबें एकदम यूनिक तो होती नहीं है, बहुत सारी चीज़ें सिमिलर मिल जाएंगी आपको। तो पहली बात तो ये कि हर इंसान का डीएनए एकदम यूनिक होता है। ये हमने कहा ये इंसान की किताब है, तो इंसान की किताब में बहुत सारी वेराइटीज़ होंगी या कह लो वर्जन्स होंगे। तो हर इंसान का डीएनए बिल्कुल यूनिक होता है। आपका और बाकी ह्यूमंस का डीएनए में 99.9% सिमिलैरिटी है, हल्का बहुत ही डिफरेंस है, ठीक है ना। अब सब सब इंसानों की दो आंखें हैं, तो सब इस इंसान की दो आंखें हैं, ये सेंटेंस तो आपको हर इंसान की किताब में मिल जाएगा, है ना। तो वो सबके जीनोम में सेम चीज़ है, लेकिन आईज का कलर क्या होगा वो थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। वैसे इंसान और चिंपैंजी में 96% डीएनए सेम होता है, ठीक है। तो अगर इंसान की किताब में आप थोड़ी शैतानी करो और थोड़ा सा कुछ चेंज कर दो 2-3% पर्टिकुलर तरीके से, तो वो उन पर्टिकुलर जीन्स को, सेंटेंसेस को चेंज करोगे तो इंसान का चिंपैंजी बन जाएगा। 47% चेंज करोगे तो मक्खी बन जाएगी, ठीक है। 16% चेंज करोगे तो इंसान कुत्ता बन जाएगा। <laughs> मतलब what I am saying is कि इंसान की और कुत्ते की किताब में 84% सेंटेंसेस बिल्कुल सेम होंगे, फ़र्क सिर्फ 16% सेंटेंसेस का है। अभी तक मैंने आपको जो भी पढ़ाया ऊपर वो याद करने का आसान तरीका था, ताकि आप इस वीडियो को 2-3 बार देखोगे तो कभी भूलोगे नहीं, कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। एग्जाम में बैठ के ना कंफ्यूजन हो जाता है, तो कंफ्यूजन नहीं होगा। ऊपर वो सारी स्टोरी थी। अब एक बार तरीके से देख लेते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। कि देखो सबसे पहले बेस वर्ड्स होते हैं, जैसे A T G C molecule यहाँ पे हैं, ठीक है, आपस में मिले और ये शुगर फॉस्फेट बैकबोन चल रही है। तो जो वर्ड्स थे, अल्फ़ाबेट ए टी जी सी से वर्ड बना, वर्ड से बना सेंटेंस। ये सेंटेंस है जीन, ये एक जीन है, ऐसे ये दूसरी जीन है, ये तीसरी जीन है, ये सेंटेंसेस हैं। सेंटेंसेस को जोड़ते रहे, जोड़ते रहे, जोड़ते रहे और जोड़ जोड़ के जैसे गुच-पुच दिख रहा है सारा, ये गुच-पुच यहाँ तक जाएगा, यहाँ तक जाएगा, यहाँ तक जाएगा, ऐसे मान लो इसको, ठीक है। तो ये जो सारा गया, ये बन गया हमारा एक सेंटेंस, यानी कि एक पेज पे जो भी हमने लिखा था ना, सॉरी एक सेंटेंस नहीं, पूरा एक पेज का सारा टेक्स्ट बन गया। ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस, ये सेंटेंस हैं, जीन्स हैं, तो सेंटेंसेस आपस में जुड़ते रहे और एक पेज पे जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है वो सारा बन गया डीएनए। तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो लंबा सा गुचपुच होके दिख रहा है ना पूरा, ये पूरा एक डीएनए का मॉलिक्यूल है। ये एक डीएनए, डीएनए का मॉलिक्यूल हो गया। डीएनए मॉलिक्यूल ऐसे भी सोचते हो, बड़ी चेन बनी हुई है, ये जीन्स हैं, ये जो है ना लिंक्स, ये जीन्स हैं और जीन्स आपस में जुड़ जुड़ के बन गई लंबा सा डीएनए मॉलिक्यूल। अब डीएनए मॉलिक्यूल टेक्स्ट किसी पेज पे लिखा होता है, उस पेज को बोल दिया क्रोमोसोम। तो ये क्रोमोसोम भी है और ये डीएनए भी है। ऐसे कह लो कि क्रोमोसोम के अंदर डीएनए गुचपुच होके ऐसे फिट किया हुआ है और ये पेयर्स में फॉर्म होते हैं। तो this is a chromosome pair, जैसे शीट ऑफ पेपर। क्रोमोसोम्स हमारे न्यूक्लियस के अंदर होते हैं और न्यूक्लियस हमारे सेल के अंदर होता है। सो प्लीज़ ये जो मैंने बोला सब कुछ, यही सब यहाँ पे लिखा हुआ है। तो जीनोम का मतलब समझ गए आप, genome is a complete set of DNA. एक पेज पे जो भी टेक्स्ट लिखा है, दूसरे पेज पे लिखा है, तीसरे पेज पे लिखा है, पूरे 46 पेजेस पे जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है, उन सब की, उन सब का कंप्लीट सेट, ये कंप्लीट सेट है किताब, दिस इज योर जीनोम। अब अगर साइंटिस्ट पूरी स्टडी करते हैं ह्यूमन जीनोम को और देखते हैं एग्जैक्टली कौन कौन सी जीन्स हैं, किस ऑर्डर में हैं, उनके अंदर क्या क्या है, सब कुछ वो देखते हैं प्रॉपर, उसको बोलते हैं जीनोम सीक्वेंसिंग। मैपिंग क्या होता है? मैपिंग जीनोम सीक्वेंसिंग की ही तरह होता है, लेकिन it is less detailed. Mapping में आप ऊपर ऊपर से देख सकते हो कि अच्छा वो वाली जीन जो है वो उस पर्टिकुलर जगह पे है, वो वाली जीन वहाँ पे है, ठीक है। इंसानों में ये प्रॉब्लम होती है तो ये इस जेनेटिक डिजीज़ की प्रॉब्लम वो पर्टिकुलर जीन है जो कि उस पेज पे दी हुई है, तो दैट इज़ मैपिंग। लेकिन शुरू से लेके आखिर तक अगर आप सब कुछ पढ़ रहे हो प्रॉपर सीक्वेंस से, ठीक है ना, complete reading of the book, that is sequencing. आप इसको इंडेक्स की तरह ध्यान रख सकते हो कि genome sequencing it is like पूरी किताब पढ़ना शुरू से लेके आखिर तक, and mapping is like the index. Index में बता दिया कि भाई कौन सी जीन कहाँ पे है, ठीक है, इंडेक्स वगैरह बना दिया कौन सी जीन कहाँ पे, that is your genome mapping. Reading complete book is sequencing. But मैं रिकमेंड करूंगा एग्जाम के लिए ज़्यादा कंफ्यूज मत होना, UPSC शायद इतना डिटेल में डिफरेंस ना पूछे, तो एग्जाम में आपको जीनोम मैपिंग या जीनोम सीक्वेंसिंग कुछ भी वर्ड दिख जाए उसका मतलब जीनोम सीक्वेंसिंग ही समझना है, ठीक है। इतना इंटीग्रेट डिफरेंस शायद UPSC नहीं पूछेगा।
2011 और 17 का क्वेश्चन सेम कंसेप्ट पे बेस्ड था, बस UPSC ने थोड़ी वर्डिंग्स चेंज कर दी थी, बट कंसेप्ट बिल्कुल सेम था। जैसे 2011 का क्वेश्चन है कि डीएनए सीक्वेंसिंग करने से हमें क्या फ़ायदा होता है, तो पहला सेंटेंस है कि it is possible to know the pedigree of livestock. बिल्कुल, जो भी लाइव स्टॉक है उसकी पेडिग्री या उसका कौन एंसेस्टर्स थे, वो प्योर ब्रीड की है, जैसे काउज हैं, डॉग्स हैं, तो कोई पर्टिकुलर काउ या डॉग मतलब प्रॉपर क्या कहते हैं उसी ब्रीड के हैं या कुछ क्रॉस ब्रीडिंग वगैरह पहले हुई थी, तो ब्लड लाइन की प्योरिटी वगैरह वो सब पता चल सकता है जीन से, right. It is possible to understand the cause of all human disease. ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल आप सोच सकते हो कि इंसानी जितनी भी डिजीज़ होती हैं सबका कॉज पता चल सकता है। आप ऐसे सोच सकते हो कि भी कुछ जेनेटिक डिजीज़ होती हैं जो कि हमारे जीन्स में कोई दिक्कत है जिसकी वजह से बीमारी हो रही है, तो अगर हम जीनोम को पढ़ेंगे तो जेनेटिक डिजीज़ के क्या क्या कॉज हैं, वो किस जीन की वजह से हो रही हैं, वो हमें पता चल जाएगा। But what about the non genetic disease? भाई मान लो किसी बंदे को कोरोना हो गया या किसी बंदे को एड्स हो गया, तो वो भी हम मतलब डीएनए सीक्वेंस से पता लगा सकते हैं। एक्चुअली हाँ, उसके कॉज पता लगा सकते हैं। एक एग्जाम्पल है, अभी हम आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। जैसे मान लो किताब है, ये ह्यूमन जीनोम हो गया, ठीक है, जैसे ह्यूमन जीनोम है ऐसे ही कोई किसी पर्टिकुलर एनिमल का भी जीनोम होगा, ठीक है ना, ये उसकी कोई किताब होगी। अब यहाँ पे मान लो आ गया हमारा एड्स का वायरस, ये है एचआईवी, ठीक है ना, ऐसे ये एचआईवी एड्स का वायरस है। एंड ये वायरस, क्या ये वायरस इस एनिमल को और इंसान दोनों को इफेक्ट करता है? नहीं भाई, एचआईवी वायरस दुनिया की सारी लाइफ फॉर्म को थोड़ी ना इफेक्ट करता है। कुछ लाइफ फॉर्म ऐसी होंगी जिनको इफेक्ट नहीं करता। तो क्यों नहीं इफेक्ट करता? क्योंकि उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के जीन्स में कोई भी ऐसी, जीनोम में कोई भी ऐसी जीन नहीं होगी जो इस पर्टिकुलर वायरस से इफेक्ट हो जाए। तो इसलिए इस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को इस एचआईवी वायरस से या मान लो ये कोरोना वायरस है उससे इफेक्ट नहीं पड़ता। लेकिन इंसानों में कोई पर्टिकुलर जीन्स होंगी जो जिनको ये एचआईवी या कोरोना का वायरस इफेक्ट करता है, ठीक है। तो डिजीज़ कोई भी हो, डिजीज़ कोई भी हो, चाहे हमारी खुद की बनाई हुई है, पेरेंट्स से मिली हुई है, ठीक है ना, लाइफस्टाइल की वजह से है या कुछ भी है, हर तरह के डिजीज़ का जो कॉज होता है वो किसी ना किसी जीन होती है, कोई ना कोई जीन होती है, ठीक है। आप उस जीन को आइडेंटिफाई करो, उसमें कुछ चेंजेस करो, then you will get the immunity. जैसे मान लो मैं कोरोना वायरस से लड़ना है तो आप देख सकते हो कि कोरोना वायरस हमारी कौन कौन सी जीन्स को इफेक्ट करता है किस वे में। अगर आपने इंसान की उन जीन्स को चेंज कर दिया तो हमें कोरोना वायरस से फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसे नेक्स्ट पेज पे देखेंगे, एक साइंटिस्ट ने क्या किया कि एचआईवी एड्स से इम्यूनिटी देने के लिए ह्यूमन जीनोम में उसने एक पर्टिकुलर जीन होती है सी सी आर फाइव, तो सी सी आर फाइव जीन को उसने इस तरह से एडिट किया कि इम्यूनिटी अगेंस्ट एच आई वी मिल गई, कोई इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं है, इन बिल्ट जेनेटिक फॉर्म में वो इम्यूनिटी मिल गई। तो ऐसा कहना कि सारी डिजीज़ के बारे के कॉजेज पता लगाए जा सकते हैं, तो हाँ, सेकंड सेंटेंस सही है। थर्ड सेंटेंस है it is possible to develop disease resistant animal breeds. बिल्कुल, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया कि आपको डिजीज रेजिस्टेंट ह्यूमंस बनाने हैं कि ये पर्टिकुलर डिजीज किसी ह्यूमन में ना हो, वैसी कोई पर्टिकुलर डिजीज एनिमल्स में ना हो, वो आप बना सकते हो जेनेटिक एडिटिंग करके। तो तीनों सेंटेंस सही हैं। 2017 का क्वेश्चन, जीनोम सीक्वेंसिंग का इमीडिएट फ्यूचर में एग्रीकल्चर में क्या यूज़ किया जा सकता है। यहाँ पे एनिमल्स के बारे में था, यहाँ पे एग्रीकल्चर के बारे में है, बट कंसेप्ट सेम रहेगा, ठीक है। तो पहले सेंटेंस है कि genome sequencing can be use to identify genetic markers for disease resistance. इसको समझाया ना कि भी इंसान में कोई पर्टिकुलर जीन्स है उसकी वजह से डिजीज़ होती है, या ऐसी क्रॉप्स होती हैं प्लांट्स, उनमें डिजीज़ कौन से जीन की वजह से हो रही है, अगर उनकी ड्रॉट टॉलरेंस बढ़ानी है तो कौन सी जीन को ऐड या मॉडिफाई किया जा सकता है, ये सब जीनोम सीक्वेंसिंग के थ्रू करोगे, right. It helps in reducing the time required to develop new varieties of crop plant. अब हमें चाहिए कि क्लाइमेट चेंज की वजह से टेम्परेचर बढ़ेगा, ड्रॉट बढ़ेंगी, तो हमें ऐसा गेहूँ बनाना है जो कि ड्रॉट टॉलरेंट हो, ठीक है। तो हमें पर्टिकुलर वैरायटी का गेहूँ बनाना है, तो हमें सिंपली जीन आइडेंटिफाई करनी है। हमें देखेंगे कि बहुत सारे गेहूँ होते हैं, ठीक है ना, तो उनमें से सबकी अलग-अलग कुछ ना कुछ जीन्स में हल्का डिफरेंस होता है, तो पर्टिकुलर कौन सी जीन है जिसकी वजह से पौधे को एक पर्टिकुलर स्ट्रेंथ मिलती है, तो वो वाली जीन्स हम अपने डिज़ायर्ड पौधों में डाल देंगे एंड फिर हमारे डिज़ायर्ड जो वीट है वो भी ड्रॉट टॉलरेंट हो जाएँगे। तो पर्टिकुलर वैरायटी को बनाने में काफ़ी कम टाइम लगेगा। It can be use to decipher the host pathogen relationship in crops. भाई होस्ट पैथोजन रिलेशनशिप वही हो गया ना जो आपको बताया था अभी कि ये इंसानी जीनोम है, वी आर द होस्ट, और पैथोजन है हमारा वायरस, इनमें आपस में क्या रिलेशन है, कौन सी जीन्स आपस में इंटरेक्ट कर रही हैं, वो सब पता लगा सकते हैं। बिल्कुल सही है। तो तीनों सेंटेंस इसमें भी सही है। तो अगर 2011 वाला क्वेश्चन आपने ढंग से समझ लिया होता तो 17 वाला भी आप बड़े आराम से सही कर सकते थे। अब क्योंकि इतने सारे बेनिफिट्स होते हैं डीएनए सीक्वेंसिंग करने के, जीनोम को पढ़ने के, तो इसलिए साइंटिस्ट बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चलाते हैं प्रॉपरली डीएनए को पढ़ने के। तो ऐसे ही 1990 से 2003 के बीच में एक इंटरनेशनल प्रोजेक्ट था, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट। इसका एम यही था कि पूरे ह्यूमन जीनोम को पढ़ा जाए, पूरी जीनोम सीक्वेंसिंग करी जाए ह्यूमंस की। इसमें बहुत सारी कंट्रीज थी, करीब 7-8 कंट्रीज थी, लेकिन इंडिया इसका पार्ट नहीं था।
तो इंडिया ने अपना प्रोग्राम लॉन्च किया है इंडिजन प्रोजेक्ट। इंडिजन प्रोजेक्ट में हम बिल्कुल सेम चीज़ कर रहे हैं, ह्यूमन डीएनए को पढ़ रहे हैं पूरे जीनोम को, लेकिन इंडियंस का। तो इसमें 1029 इंडियंस के डीएनए की प्रॉपर जीनोम सीक्वेंसिंग करी गई है। इंडिजन प्रोजेक्ट सीएसआईआर का है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे देखो पीआईबी की न्यूज़ है कि सीएसआईआर का इंडिजन प्रोजेक्ट ने 1029 इंडियन जीनोम्स की सीक्वेंसिंग करी है, जिनसे पता चला है कि 32% जेनेटिक वेरिएशंस यूनिक हैं इंडियंस में। पता है ना, इंसानों का डीएनए सेम है as compare to other animals, लेकिन इंसानों में भी अलग अलग डिफरेंसेस होते हैं। और स्पेशली जो रेस होती हैं, डिफरेंट रेस के लोगों का, जैसे मान लो ये पर्टिकुलर रेस के लोग हैं, ये पर्टिकुलर रेस के लोग हैं, तो अलग अलग हर रेस में अलग अलग इंडिविजुअल्स हैं। इंडिविजुअल्स का आपस में डीएनए अलग है, लेकिन as compare to this group to this group, इन दोनों ग्रुप्स में आपस में थोड़े ज़्यादा डिफरेंसेस रहेंगे डीएनए में, ठीक है। तो ये तो बहुत नेचुरल सी बात है। तो 32% जो जेनेटिक वेरिएशंस है वो इंडियंस में ही पाई जाती हैं, इंडियन डीएनएज में। एंड uh, इसने करीब 5.6 करोड़ न्यूक्लियोटाइड वेरिएंट्स आइडेंटिफाई करे हैं, ठीक। बस इतना याद कर लो, इसमें कुछ ज़्यादा याद नहीं रखना, थोड़ा बहुत डेटा वगैरह ध्यान रखो कि ये किसका है। इंडिजन प्रोग्राम सीएसआईआर का है, 1029 इंडियंस का डीएनए सीक्वेंस किया है। दूसरा प्रोजेक्ट है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक का, ठीक है, जिसको आईआईएससी लीड कर रहा है, Indian Institute of Science Bangalore lead कर रहा है। इसमें 10,000 इंडियंस के डीएनए को जीनोम सीक्वेंसिंग उसकी करी जाएगी। एक है अर्थ बायोजीनोम प्रोजेक्ट। तो इंटरनेशनली पहले साइंटिस्टों ने मिलकर ह्यूमन जीनोम को डीकोड किया, डीएनए सीक्वेंसिंग करी पूरी। अब वो ये कह रहे हैं कि जितनी भी लाइफ फॉर्म है पूरे अर्थ पे, सबकी जीनोम सीक्वेंसिंग कर दो, सबकी, ठीक है ना, कि मशीन्स वगैरह काफ़ी अच्छी आ गई हैं आजकल, तो वैसे आप सबकी कर दो डीएनए सीक्वेंसिंग। उसका नाम है अर्थ बायोजीनोम प्रोजेक्ट, 10 साल का प्रोजेक्ट है। पृथ्वी पे जितनी भी यूकैरियोटिक बायोडाइवर्सिटी है सबकी जीनोम सीक्वेंसिंग करी जाएगी। यूकैरियोटिक मतलब यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जिनके सेल में न्यूक्लियस होता है। जैसे ये एक पर्टिकुलर सेल है, आपने स्कूल में पढ़ा होगा ना कि सेल के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनल्स होते हैं, जैसे कि endoplasmic reticulum, nucleus, vacuoles, ribosome, lysosome, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, राइट। लेकिन जो प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल में कोई प्रॉपर न्यूक्लियस नहीं होता है, ठीक है, उसमें कोई स्पेशलाइज्ड ऑर्गेनल्स नहीं होते हैं। तो those are prokaryotic. Prokaryotic मतलब जनरली होते हैं बैक्टीरिया और आर्काई, लेकिन जितने हमारे प्लांट, एनिमल सेल, फंगई ये सब होते हैं सारे यूकैरियोटिक होते हैं। तो जितने प्लांट, एनिमल वगैरह हैं सबकी जीनोम सीक्वेंसिंग करी जाएगी इस प्रोजेक्ट के थ्रू।
अगला है Indian initiative on earth biogenome sequencing. तो ये अर्थ बायोजीनोम प्रोजेक्ट चल रहा है, इसमें इंडिया का भी एक इनिशिएटिव है, ये इसी का पार्ट है, ठीक है, ये इसी का पार्ट है। ये कर रहा है national institute of plant genome research. हमारा टारगेट है कि हम पाँच साल में हज़ार स्पीशीज़ की जीनोम सीक्वेंसिंग करेंगे। डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक के कुछ प्रोग्राम्स जेनेटिक्स से जीनोम सीक्वेंसिंग और जेनेटिक्स के ऊपर जो उनकी वेबसाइट पे दिए हुए हैं, तो डिटेल जरूरी नहीं है, फिर भी एक बार पढ़ लो। उम्मीद प्रोग्राम, उम्मीद प्रोग्राम है कि प्रेग्नेंट विमेन या न्यू बॉर्न बेबीज़ में कोई जेनेटिक डिजीज़ है अगर, तो उनको आइडेंटिफाई किया जाए एंड हो सके तो उसको ठीक किया जाए। इसके लिए निदान केंद्र स्टैब्लिश होंगे कुछ बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में। जीनोम इंडिया बता दिया, दस हज़ार इंडियंस का जीनोम सीक्वेंसिंग करेंगे। Human microbiome initiative of select endogamous population, ये मेनली ट्राइबल्स के लिए है, ठीक है, एंड उनके लाइफस्टाइल और माइक्रोबायोम वगैरह पे, जीन्स पे क्या फ़र्क पड़ रहा है, ठीक है, जीन्स को यूज़ करके स्टडी करी जाएगी ट्राइबल्स के बारे में। प्रोग्राम ऑन मोनोजेनिक डिसऑर्डर्स, कुछ कुछ डिजीजेज होती हैं जेनेटिक डिजीज जो पर्टिकुलर सिंगल जीन की वजह से होती हैं कुछ स्पेसिफिक रीजन्स में। जैसे कहते हैं ना, उस पर्टिकुलर रीजन के लोगों को ये जेनेटिक बीमारी देखी जाती है इन जनरल, तो क्यों देखी जाती है, तो उस पर्टिकुलर जीन को आइडेंटिफाई किया जाए, उसके लिए प्रोजेक्ट है ये। नेशनल जीनोमिक स्कोर, तो बेसिकली सरकार ने एक सेंट्रल सिस्टम बना रखा है जिसमें जेनेटिक्स से रिलेटेड बहुत सारा डेटा होगा, आ, कुछ बड़े बड़े कंप्यूटर्स होंगे, तो अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ और इंडस्ट्रीज़ ने अगर कोई रिसर्च करनी है तो वो इस डेटाबेस और उस कंप्यूटिंग पावर कंप्यूटर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने रिसर्च के लिए। That is a national genomic score. तो ज़्यादा डिटेल की ज़रूरत नहीं है, बट ब्रॉडली ध्यान रखो कि ये programme science and tech ministry के अंडर आने वाले डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक के हैं और इनका मेन एम क्या है। डीएनए टेक्नोलॉजी के क्या बेनिफिट्स होते हैं, तो बेनिफिट बहुत सारे होते हैं, ठीक है, जो भी बेनिफिट दिखाई दे, मतलब ऑप्शन में आए, उसको सही मार्क कर देना भाई। जैसे फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन में, जस्टिस डिलीवरी में, ठीक है, डीएनए टेस्टिंग कर लो, ऐसे बहुत सारे आपको पता ही है, फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन में काफ़ी अच्छे सबूत मिल जाते हैं, पक्के सबूत मिल जाते हैं। तो जो हमारा डीएनए बिल ला रही है सरकार, तो डीएनए बिल भी इसी चीज़ के ऊपर है कि जो भी इन्वेस्टिगेशन के लिए डीएनए कलेक्ट किया जाएगा उसका क्या प्रोसेस रहेगा, क्या रेगुलेशंस रहेंगे, वो सारी डिटेल्स बिल में रहेंगी। लॉ बना नहीं है अभी, बिल है, तो उसकी डिटेल्स Prelims में तो बिल्कुल भी नहीं आने वाली, ठीक है, तो वो सब पढ़ने का फ़ायदा नहीं है।
डीएनए में चेंज करके, जीन्स में चेंज करके हम पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म चेंज कर सकते हैं, ठीक है, कोई नया नए तरह का बैक्टीरिया बना सकते हैं। एंड सारे ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, ये सारे ऑर्गेनिज्म कुछ खाते पीते हैं एंड कुछ चीज़ें एक्सक्रीट करते हैं, कुछ केमिकल्स जनरेट करते हैं, ठीक है। कुछ बायोकेमिकल्स होते हैं ना, कुछ केमिकल्स होते हैं जो पैथोजेंस वगैरह, बैक्टीरिया वगैरह रिलीज करते हैं, जिन केमिकल्स को हम इंडस्ट्रीज में भी यूज़ करते हैं। तो ऑब्वियसली डीएनए टेक्नोलॉजी की मदद से जीन एडिटिंग के थ्रू हम नए नए केमिकल्स भी बना सकते हैं। हेल्थ केयर में क्या है, जेनेटिक डिजीज़ को आइडेंटिफाई करो, उसको ट्रीट कर सकते हो। फार्माकोजीनोमिक्स, फार्माकोजीनोमिक्स मतलब role of genome in drug response. कोई कोई दवाई होगी वो इंडियंस में ज़्यादा इफेक्टिव होगी और यूएस के लोगों में कम इफेक्टिव होगी। क्यों? क्योंकि हमारा जीनोम डिफरेंट है from the genome of people of USA, हल्का बहुत डिफरेंस वेरिएशंस होते हैं, है ना। तो जीन्स की वजह से, जीन्स में वेरिएशन की वजह से ड्रग्स के प्रति हमारी बॉडी का क्या रिस्पॉन्स रहता है उसमें भी डिफरेंस आ जाता है। तो आपने अगर इसकी स्टडी कर ली, उसके बाद आप प्रॉपर मेडिसिन भी वैसी बना सकते हो। आप ये कहोगे हम किसी पर्टिकुलर मेडिसिन को और इफेक्टिव बनाएंगे based on the person's genome, तो वो हो गई पर्सनलाइज्ड मेडिसिन। एग्रीकल्चर में यूज़ कर सकते हैं, ऐसे प्लांट्स बनाओ जिनकी ज़्यादा यील्ड हो, जो कि डिजीज़ रेजिस्टेंट हो, ड्रॉट रेजिस्टेंट हो, उनमें न्यूट्रिशन ज़्यादा हो, ठीक है ना। ये सब चीज़ें हम नीचे देखेंगे। अभी अभी हम जीन एडिटिंग वगैरह पढ़ेंगे, जीएम क्रॉप्स पढ़ेंगे, तो यहाँ पे एग्जाम्पल देख लेंगे इनमें से क्या क्या चीज़ें न्यूज़ में थी और क्या क्या क्वेश्चन UPSC पहले पूछ चुका है। अभी तो कोई बेनिफिट्स डीएनए टेक के, नुकसान भी हो सकते हैं क्या? हाँ, जैसे ये इंडियन एक्सप्रेस एक आर्टिकल था काफ़ी लंबा इंडियन जीनोम के ऊपर। ये जो प्रोजेक्ट है ना, जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट, तो जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट के ऊपर ये आर्टिकल आया था आई ई एक्सप्लेन्ड। इसे एकदम लास्ट में दिया था सोशल इश्यूज। ऐसे प्रोजेक्ट से क्या सोशल इश्यूज हो सकते हैं, जो यहाँ पे दिया हुआ है कि एक तो इंडिया में ना पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा चलती है कि who is an Indian, Indian कौन है। जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया कि ये इंडिजन प्रोजेक्ट ने बताया कि इंडियंस के डीएनए में 32% वेरिएशंस हैं, वेरिएशन यूनिक हैं, लेकिन इंडियन कौन है? सब इंडियन का सेम डीएनए थोड़ी ना है भाई। इंडिया में जो लोग रह रहे हैं वो मेनली छः, मेनली वो मेरे ख्याल से पाँच या छः अलग रेस के हैं, ठीक है ना। तो जो अलग अलग रेसेस के हैं तो उनमें भी आपस में बहुत ज़्यादा वेरिएशन है।
भाई हो सकता है कि इंडिया और मिडिल ईस्ट के कुछ लोग हैं उनका डीएनए ज़्यादा मैच कर रहा हो, ठीक है। इंडिया जैसे साउथ में चले जाओ, ठीक है, ये इंडिया है तो इंडिया के साउथ में चले जाओ तो यहाँ के लोगों का और श्रीलंका के लोगों को ज़्यादा डीएनए मैच करेगा as compare to North Indian versus South Indian. North East के लोगों का यहाँ पे म्यांमार के लोगों के साथ ज़्यादा डीएनए मैच करेगा as compare to mainland India. तो ये सारे वेरिएशन हो सकते हैं। तो डीएनए से आप नहीं बता सकते हो कि ये बंदा इंडियन है या नहीं है, या ये पर्टिकुलर बंदा जो है वो कौन से धर्म का है। ये सब चीज़ें कोई डीएनए से नहीं बता सकते हो आप। डीएनए से रेस बता सकते हो, उसकी हिस्ट्री बता सकते हो, आप ये ट्रैक कर सकते हो कि इंसान सारे दुनिया के सारे इंसान अफ्रीका से आए थे, ठीक है ना, वो साइंटिफिक चीज़ें हैं। बट कौन से धर्म के हैं, कौन से देश के हैं, ये सब चीज़ें एक्चुअली डीएनए नहीं बता सकता है। डीएनए में नहीं लिखा होता, ठीक है। डीएनए में लिखा होगा आइस का कलर ब्लू होगा, ये नहीं लिखा होगा इसका धर्म ये होगा, इसका देश ये होगा। लेकिन लोग चीज़ों को ट्विस्ट करके यूज़ करते हैं और ये कोई नई बात नहीं है, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है कि ये जर्मनी में जो फासिस्ट लोग थे, नाजी वाले, ठीक है, उनका ये मेन काम यही होता है कि साइंस को घुमा फिरा के ऐसे यूज़ करो कि मतलब अपना काम पर्पस पूरा सॉल्व हो जाए। तो you twist the scientific fact in such a way. तो इस प्रोजेक्ट का यहाँ पे ये आर्टिकल ये कह रहा है कि इस प्रोजेक्ट का ऐसे मिसयूज भी लोग कर सकते हैं to do the politics based on DNA. Genome editing, एक स्पीशीज के जीन्स को दूसरी स्पीशीज के जीन्स में डाला सक, डाला जा सकता है? हाँ बिल्कुल। ये इंसान का जीनोम है, आप किसी बैक्टीरिया के जीनोम, बैक्टीरिया तो बिल्कुल डिफरेंट चीज़ है, बैक्टीरिया के जीनोम में से कोई जीन निकाल के इंसान के जीनोम में डाल सकते हो? हाँ बिल्कुल डिफरेंट स्पीशीज़ हैं, बट ये चीज़ करी जा सकती है और करी जाती है, ठीक है। तो जीन एडिटिंग का मतलब होता है कि किसी के डीएनए को चेंज करना, उसमें या तो कोई एक्स्ट्रा जीन डाल दोगे या किसी जीन को निकाल दोगे या किसी और तरीके से जीन में कुछ ऑल्ट्रेशन कर दोगे। और इसको करने के, ऐसा करने के लिए टेक्नोलॉजी चाहिए, तो वो बहुत सारी टेक्नोलॉजीज होती हैं, उनमें से एक टेक्नोलॉजी का नाम है क्रिस्पर कैस नाइन, ठीक है। तो क्रिस्पर कैस नाइन में क्या होता है कि जो क्रिस्पर है वो गाइड करता है कैस नाइन को। कैस नाइन एक कैंची की तरह है, कैस नाइन कैंची, तो ये कैंची है जो पर्टिकुलर किताब में जाएगी, वहां से जीन को कट करेगी, ठीक है। और इसको गाइड कौन करता है? गाइड करता है क्रिस्पर। क्रिस्पर दूसरा मॉलिक्यूल हो गया। तो 2019 का क्वेश्चन देखो, कैस नाइन प्रोटीन क्या है? ये मॉलिक्यूलर सीजर्स हैं जो टारगेटेड जीन एडिटिंग में काम आती हैं। इसका यूज करके चाइनीज साइंटिस्ट था, है मतलब ही जियांकुई, वो जो आपको एग्जाम्पल दिया था ना पहले कि ह्यूमन जीनोम में से एक पर्टिकुलर जीन को सी सी आर फाइव जीन होती है, ठीक है, उसको एडिट करके he gave immunity about the AIDS. तो एच आई वी नहीं हुआ फिर। इसने दो ट्विन गर्ल्स बनाई, मतलब दो ट्विन गर्ल्स थी, उनका कुछ ऐसे एडिटिंग करी उसके उनके एम्ब्रियो के जीन्स में कि सी सी आर फाइव जीन को एडिट करके the girls have resistance from immunity from the H I V AIDS virus. तो ऐसा करना अलाउड नहीं है, ठीक है, इसके बहुत सारे रीजंस वगैरह होते हैं, वो मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, क्या एथिकल डायमेंशन है, क्या लीगल डायमेंशन है, वो सब चीज़ें। तो ही वॉज फाइनली जेल्ड, ठीक है। और एक चीज़ कि हमारी जो जीन्स होती हैं, आपको पहले समझाया था कि जीन्स हमारी कोई ना कोई ट्रेट कंट्रोल करती हैं कि आंखों का कलर क्या होगा, बाल कैसे होंगे, वो सब। लेकिन कोई कोई जीन्स होती हैं जो एक से ज़्यादा ट्रेट्स को कंट्रोल करती हैं। जैसे मान लो एक लंबा सा सेंटेंस है, ठीक है, जीन्स क्या सेंटेंसेस होते हैं ना, सेंटेंस दूसरा सेंटेंस, वो पूरा पेज बनता है, डीएनए बनता है। तो एक सेंटेंस काफ़ी लंबा सा है कि इस बंदे की आंखें ब्लू होंगी एंड बाल कर्ली होंगे, एक सेंटेंस में काफ़ी दो तीन ट्रेट्स बता दिया आपने। तो ऐसी जीन्स को बोलते हैं प्लियोट्रॉपिक जीन। जैसे 2002 में क्वेश्चन पूछा था UPSC ने कि जब एक जीन से ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक्स कंट्रोल हो जाए तो क्या बोलते हैं उस फिनोमेना को, प्लियोट्रॉपी, और उन जीन्स को बोलते हैं प्लियोट्रॉपिक जीन्स। मान लो आपने इस इंसान में, इसके जीनोम में, इसको जो एग्जैक्टली मतलब जो यूनिक जीनोम है उसमें कुछ एडिटिंग करी, तो क्या वो एडिटेड जीन्स इसके ऑफस्प्रिंग या बेबी में भी ट्रांसफ़र होंगी? वो डिपेंड करेगा कि आपने कौन से सेल्स में करी है। अगर आपने जर्मलाइन सेल्स में करी है वो एडिटिंग, जर्मलाइन सेल्स जैसे एग या स्पर्म में, तो वो पास ऑन हो जाएंगी बेबी में। लेकिन अगर सोमैटिक सेल में करी हैं जैसे न्यूरॉन है, तो वो पास ऑन नहीं होंगी, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए you Prelims के अंदर कि अगर किसी इंसान में जीन एडिटिंग करी जाए तो डेफिनेटली उसके बेबी में भी ट्रांसफ़र होंगी जीन्स, आंसर है नो, डेफिनेटली नहीं। हो सकती हैं क्या? हाँ हो सकती हैं, इट सिंपली डिपेंड्स कि आपने कहाँ पे जीन एडिटिंग करी है, जर्मलाइन सेल्स में करी है या सोमैटिक सेल्स में करी है। अब 2020 का क्वेश्चन देखो, genetic changes can be introduced in the cell that produce eggs और स्पर्म। हाँ बिल्कुल, जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया जर्मलाइन सेल्स में कर सकते हैं आप, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरा है person's genome can be edited before birth at early embryonic stage. हाँ बिल्कुल, ठीक है, जैसे एम्ब्रियो बनता है उसी स्टेज पे आप उसके जीनोम में चेंजेस कर सकते हो, definitely. Third is human induced, induced pluripotent stem cells can be injected into embryo of a pig. अब ये इंड्यूस्ड प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल क्या होते हैं ये भी मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। ये इंड्यूस्ड प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल क्या होते हैं अभी समझा दूंगा।
लेकिन अगर मान लो आपको नहीं पता, आप एग्जाम दे रहे हो, 2020 में आपने एग्जाम दिया एंड आपको ये तो नहीं पता क्या होता है, फिर आपने आगे पढ़ा, मतलब human stem cell can be injected into the embryo of a pig, ये आपको अजीब सा लगेगा थोड़ा सा। आप ये कहोगे यार जीन्स तो ट्रांसफ़र कर सकते हैं हम, है ना, कि एक स्पीशीज से दूसरी स्पीशीज में हमने जीन ट्रांसफ़र कर दी, लेकिन क्या सेल को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं कि ह्यूमंस के सेल को आप पिग के एम्ब्रियो में डाल दो, ऐसा पॉसिबल है? तो आपको कॉमन सेंस से लगेगा कि ये सेंटेंस गलत है, कॉमन सेंस से ये लगेगा आपको, जबकि ऐसा नहीं है। ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, इसमें तीनों सेंटेंसेस बिल्कुल ठीक है, उस समय हिंदू में भी आया था। तो अब हम क्या कर रहे हैं, जैसे पहले ऑर्गन डोनेशन के लिए हमें कोई इंसान चाहिए कि हमें पर्टिकुलर लीवर फेल हो गया, किडनी फेल हो गई, किसी दूसरे इंसान से ले लो। अब हम ऐसी टेक्नोलॉजी बना ली है हमने कि हम ह्यूमन ऑर्गन्स को दूसरे एनिमल्स में ग्रो कर रहे हैं। Can you imagine this? देखो एक कंसेप्ट समझो कि ये आप हो, ठीक है, दिस इज यू. तो आपकी बॉडी में बहुत सारे सेल हैं, दिमाग में मतलब न्यूरॉन सेल हैं, यहाँ पे kidney cell, liver cell, skin skin cells होते हैं। तो सारे स्पेशलाइज्ड सेल हैं। हर सेल का कोई स्पेशल फंक्शन होता है। जो काम न्यूरॉन्स का है वो काम हार्ट सेल्स का नहीं है, आपके दिल में अलग तरह के सेल हैं। तो हर सेल का कोई ना कोई स्पेशलाइज्ड फंक्शन होता है। लेकिन आप पूरे बने हो एम्ब्रियो से, ठीक है ना। तो बिल्कुल इनिशियली एक सिंगल सेल था जो दो सेल्स में डिवाइड हुआ, वो दो सेल आपस में डिवाइड होता गए, तो सेल डिवाइड होता गए और आप पूरे इंसान बन गए। लेकिन ध्यान रखो वो पहले एक इनिशियल जो सेल था उसका कोई स्पेशलाइज्ड फंक्शन नहीं था। आज आपके न्यूरॉन का स्पेशलाइज्ड फंक्शन है, स्पेसिफिक पर्पस है। हार्ट के सेल्स का स्पेसिफिक पर्पस है, स्पेसिफिक फंक्शन है। इनिशियल सेल का कुछ ऐसा फंक्शन नहीं था, उसका काम था अपने जैसे और सेल्स बनाना, और ये और सेल्स बनते रहे और धीरे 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 जो लास्ट में सेल्स बने उनमें कोई स्पेशलाइज्ड फंक्शन, ये वो स्पेशलाइज्ड हो गए, ठीक है ना। कंसेप्ट समझ गए आप, बहुत ऑब्वियस सा कंसेप्ट है ये। तो ये जो एबिलिटी होती है कि इनिशियल जो सेल था वो अलग अलग तरीके के सेल्स में डिवाइड होए जा रहे हैं, अलग अलग तरीके के, इस अलग अलग तरीकों के सेल्स में डिवाइड होने की एबिलिटी को कहते हैं सेल पोटेंसी, सेल की पोटेंसी, ठीक है। तो जो सबसे ज़्यादा जो इनिशियल सेल था जिससे एकदम आप बने थे, एकदम इनिशियल वाला जो सेल था, वो आपकी बॉडी के हर तरह के सेल में कन्वर्ट हो सकता है, तो उसमें ये पोटेंसी सबसे ज़्यादा है, ठीक है ना।
ये वाला जो होगा आपकी बॉडी में, मान लो ये सारे सेल्स हैं, तो ये वाला जो सेल है इससे ये पहले के तीन सेल बने, तो इस सेल की पोटेंसी कम है क्योंकि इस सेल से आप सिर्फ तीन तरह के सेल बना सकते हो, लेकिन इनिशियल वाले सेल से आप दस तरह के सेल्स बना सकते हो। तो पहले वाले की पोटेंसी ज़्यादा हुई और इस वाले की पोटेंसी थोड़ी कम हो गई, और जो आखिरी वाला है उसकी पोटेंसी बिल्कुल ही ज़ीरो हो गई। ठीक है ना। आपकी स्किन है, आप अपने स्किन को बोलो कि मेरी स्किन से मेरा न्यूरॉन बन जाए या किडनी के सेल बन जाए, वो तो नहीं बनेंगे ना, तो उसकी पोटेंसी ज़ीरो मान लो। तो पोटेंसी क्या है, डिफरेंट तरीके के सेल्स में कन्वर्ट होने की एबिलिटी को कहते हैं पोटेंसी। देखो मैं कोई फालतू नहीं पढ़ा रहा हूँ, सारी चीज़ें काम की हैं। जैसे यहाँ पे UPSC ने पूछ लिया ना प्लूरी प्लूरीपोटेंट सेल के बारे में, अब दोबारा पूछ सकता है, 2020 में पूछे दोबारा पूछ सकता है। और स्टेम सेल थेरेपी मेंस में भी मेंस में आ चुका है पहले, ठीक है। तो इतना कोई डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है। आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर पता होना चाहिए पोटेंसी का। सबसे जो पहला सेल था वो था टोटीपोटेंट, टोटी मतलब किसी में भी कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद आता है प्लूरीपोटेंट सेल, ये भी बहुत सारे सेल्स में कन्वर्ट होता है लेकिन कम वैरायटी के सेल्स में कन्वर्ट हो सकता है। उसके बाद आता है मल्टीपोटेंट, ओलिगोपोटेंट और यूनिपोटेंट। यूनिपोटेंट अपने ही तरीके के सेल्स में कन्वर्ट होगा, वो किसी other cell other cell type में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, ठीक है। अब ये इंड्यूस्ड प्लूरीपोटेंट क्या होता है? प्लूरीपोटेंट कहाँ लिखा है? यहाँ पे लिखा है। इंड्यूस्ड मतलब वो था नहीं लेकिन हमने उसको कह दिया कि तुम ऐसा काम करो। आपने किसी यूनिपोटेंट सेल को पकड़ा और लेबोरेटरी में उसके जीन्स के अंदर, उसके अंदर जो भी जेनेटिक मटेरियल है उसके अंदर आपने कुछ ऐसे चेंजेस करे कि वो एक प्लूरीपोटेंट सेल की तरह बिहेव करना शुरू कर दिया उसने। ये तो बढ़िया चीज़ है, क्योंकि हमारी बॉडी में कुछ चीज़ें डैमेज हो जाती हैं। जैसे दिमाग है, दिमाग में न्यूरॉन्स हैं, कोई न्यूरॉन्स डैमेज हो गए, हम न्यूरॉन्स तो नए बना नहीं पा रहे हैं, हमारी बॉडी नए न्यूरॉन्स नहीं बना पा रही। तो इसलिए कई बार कहते हैं ना कि अगर मतलब कोई मेंटल ट्रॉमा हो जाए, मतलब कोई दिमाग में कोई डैमेज वगैरह हो जाए, तो उसको रिवर्स करना काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि वो सेल्स रिपेयर नहीं हो पा रहे हैं। तो ऐसे केस में आप सोचोगे कि ये जो इंसान है मेरे सामने, इसके ब्रेन में न्यूरॉन्स रिपेयर नहीं हो पा रहे हैं, तो जब ये इंसान किसी एम्ब्रियो से बना था, उस एम्ब्रियो में जो शुरू में टोटीपोटेंट या प्लूरीपोटेंट सेल थे, प्लूरीपोटेंट सेल पता है कब आते हैं? अप्रॉक्सीमेटली मेरे ख्याल से एम्ब्रियो के बनने के 15-20 दिन में आ जाते हैं, ठीक है ना। तो अगर वो 15-20 दिन के बाद वाले सेल्स अगर हमारे पास हों, suppose, I am not sure कि कब आते हैं, मेरे ख्याल से शायद तभी आते हैं प्लूरीपोटेंट सेल। तो अगर उन सेल्स को आज हमारे पास जो सेल होते तो हम उन सेल की मदद से इसके न्यूरॉन्स बना सकते थे, तो बंदा ठीक हो जाता, है ना। तो हम क्या कर रहे हैं, साइंटिस्ट क्या कर रहे हैं, इंड्यूस्ड प्लूरीपोटेंट सेल से आपकी बॉडी के ही सेल लेंगे एंड उनके जेनेटिक मटेरियल में कुछ ऐसे चेंजेस करेंगे कि वो आपके प्लूरीपोटेंट सेल की तरह बिहेव करना शुरू कर देंगे, एंड फिर उनसे हम बना लेंगे न्यूरॉन्स और आप ठीक हो जाओगे, ठीक है। तो ये होता है आपका स्टेम सेल थेरेपी का एक तरीका। दूसरा तरीका ये भी होता है कि हमारी बॉडी के अंदर कुछ एडल्ट स्टेम सेल्स होते हैं, देखो स्टेम सेल क्या हो गए? स्टेम सेल हो गए कि cells which can differentiate into different type of cell, जिनमें पोटेंसी होती है अच्छी खासी। बताया ना कि वो अलग अलग तरीके के सेल में डिवाइड हो जाते हैं, तो ऐसे सेल को बोलते हैं स्टेम सेल। इनका खुद का कोई फंक्शन नहीं होता स्पेशलाइज्ड। बताया ना आपको मैंने कि एम्ब्रियो में बिल्कुल शुरू में जो सेल था उसका खुद का कोई स्पेशलाइज्ड फंक्शन नहीं है। हार्ट, लंग, इन सबके सेल्स का स्पेशल फंक्शन होता है, लेकिन इन सेल का, स्टेम सेल का कोई स्पेसिफिक पर्पस नहीं होता है, स्पेशलाइज्ड फंक्शन नहीं होता है। दो तरह के होते हैं, एम्ब्रियोनिक और एडल्ट। जैसे एम्ब्रियो में जो थे उनको बोल दिया एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल, लेकिन इंसान की बॉडी में आप एडल्ट हो, आपकी बॉडी में सारे सेल स्पेशलाइज्ड नहीं हैं। दिमाग का सेल सिर्फ दिमाग का काम करेगा, हार्ट का सेल सिर्फ हार्ट का काम करेगा, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे सेल होते हैं जो अलग-अलग, अभी भी कुछ अलग-अलग तरीके के सेल्स में कन्वर्ट हो सकते हैं, तो उनको हम बोलते हैं एडल्ट स्टेम सेल। जैसे आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ, जैसे कई बार न्यूज़ में आता है ना कि किसी का बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन किया गया, बोन मैरो में से कुछ लिया गया, या जब आजकल एक ट्रेंड चलता है कि जब बेबी बॉर्न होता है तो जो प्लेसेंटा होता है उसका छोटा सा हिस्सा प्रिजर्व कर दिया जाता है, तो वो उन सब का भी कंसेप्ट कहने का यही है, स्टेम सेल थेरेपी ही है कि आपने कुछ ऐसे सेल्स को निकाल लिया है जिनको आप बॉडी के किसी और सेल में कन्वर्ट कर दोगे लेबोरेटरी के अंदर एंड फिर प्लांट कर दोगे। क्लोन्ड एनिमल्स क्या होते हैं? सिंपल सी बात है कि एक किताब है, एक आपने एक बंदे को पकड़ा, ह्यूमंस को नहीं, मतलब पर्टिकुलर ह्यूमन को, हम ह्यूमंस इन जनरल की बात नहीं कर रहे, आपने एक पर्टिकुलर इंसान को पकड़ा, हर इंसान का जीनोम बिल्कुल यूनिक होता है, उसकी किताब बिल्कुल यूनिक होती है, किसी और इंसान से मैच नहीं करती, ठीक है ना। उस एकदम यूनिक किताब को आपने एग्जैक्टली सेम फोटोकॉपी बना दी उसकी, बिल्कुल सेम। अब एक आध जीन्स हो सकती है कभी कभार रैंडम म्यूटेशन से अलग हो जाए, अलग बात है, बट अदरवाइज ऑलमोस्ट 100% जीन्स को आपने बिल्कुल एग्जैक्टली सेम कॉपी कर दिया, तो वो बन गया क्लोन्ड एनिमल। नेचर में ये चीज़ अपने आप होती है, ठीक है, जैसे बैक्टीरिया, फंगई, प्लांट्स, इनमें अपने आप ही क्लोनिंग होती है। लेकिन जैसे इंसान है तो पेरेंट्स से जो बच्चा बॉर्न हुआ उनके डीएनए में फ़र्क होगा, वो क्लोनिंग नहीं है। You are not a clone of your parents, difference आता है काफ़ी। लेकिन अगर इंसानों में भी कर दिया जाए तो किया जा सकता है, बैन है इस पे, ठीक है ना, बट किया जा सकता है। तो artificially scientist already sheep, goat, rat, बहुत सारे एनिमल्स में क्लोनिंग कर, कर चुके हैं। दुनिया की पहली मैमल जिसकी क्लोनिंग करी गई थी इस तरह से वो है डॉली द शीप। यहाँ पे करेक्शन कर लेना, <laughs> this is not 2203, this is 2003, ठीक है। Dolly the sheep, it was the first mammal जिसको क्लोनिंग करी गई थी सोमैटिक सेल से, 1996 में बनाया गया था एंड 2003 में she died.
सामरूप क्या है? It is a first buffalo जिसकी क्लोनिंग करी गई थी, और उस क्लोनिंग करने के टेक्निक्स होती हैं। एक टेक्निक थी हैंड गाइडेड क्लोनिंग टेक्निक, ये इंडिया में करी गई थी 2009 में, हरियाणा के करनाल में नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट में। ये साइंस एंड टेक की पहली क्लास है। इसमें हमने पेज नंबर 1, 2, 3 पढ़ लिए हैं। यहाँ पे बाकी के पेजेस आप पीडीएफ से खुद पढ़ सकते हो। पीडीएफ आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ऐसे ही साइंस एंड टेक की जो सेकंड क्लास आएगी, पहले 2-3 पेजेस हम डिस्कस करेंगे यूट्यूब पे एंड बाकी पेजेस आप खुद पीडीएफ से पढ़ सकते हो। ऐसे ही सारा प्रोग्राम चलेगा। अगर आपको चाहिए कि इन रिमेनिंग पेजेस की भी एक्सप्लेनेशन वीडियो सुननी है तो वो हमारे पेड कोर्स का पार्ट है। तो पेड कोर्स क्या है? जैसे साइंस एंड टेक के पेड कोर्स में जो बाकी का पोर्शन है क्लासेस का, जो कि फ्री यूट्यूब पे नहीं आएगा, उसके लिए you have to pay 200 rupees Hindi videos के लिए। जैसे ये जो वीडियो चल रही है ये हिंदी वीडियो है, पीडीएफ तो हमेशा इंग्लिश में रहेगी, लेकिन जो एक्सप्लेनेशन है, मेरी वॉइस है, वो हिंदी प्लस इंग्लिश में मिक्स है। इसके लिए आप 200 रुपये दो एंड आपको science and tech current affair की ये सारा पोर्शन क्लासेस का मिल जाएगा। ठीक है, इसमें अगस्त तक के सारे करंट अफेयर कवर होंगे। मई 2020 से लेके अगस्त सितंबर 2021 तक के सारी चीज़ें इसमें कवर्ड रहेंगी। और भी कुछ क्लासेस आएंगी, सब कुछ इसमें कवर्ड रहेगा science and tech current affair का। अगर आपको एक्सप्लेनेशन पूरी तरह इंग्लिश में चाहिए, वॉइस भी मेरी इंग्लिश में चाहिए, तो उसके लिए 250 रुपीज़ लगेंगे। ज्वाइन करने का तरीका क्या है कि वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखो सारी डिटेल्स हैं, या फिर वेबसाइट पे जाओ all inclusive I S dot com. आप वीडियोस को, जो पेड वीडियोस हैं, उनको किसी एक प्लेटफॉर्म पे देख सकते हो, या तो मोबाइल ऐप पे, एंड्रॉयड प्ले स्टोर में से ऑल इंक्लूसिव IAS नाम की मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लो। अगर आईपैड या आईफोन यूज़ कर रहे हो तो क्लास प्लस नाम की ऐप डाउनलोड करो एंड एम एक्स एल डी एफ उसमें ऑर्गेनाइजेशन कोड डाल देना। ठीक है, M X L D F mobile app जब डाउनलोड हो जाए तो उसके बाद नीचे होगा स्टोर का ऑप्शन, नीचे होगा स्टोर का ऑप्शन, स्टोर को खोलो, जो भी आपको कोर्स खरीदना है उस कोर्स को खरीदो। खरीदने के बाद फिर से स्टोर को खोलो और यहाँ पे आपका खरीदा हुआ कोर्स आपको दिख जाएगा, उसको प्ले कर लो, सारी वीडियोस देख लो। ठीक है, अगर आपको लैपटॉप पे देखना है तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उसको ओपन करो, रजिस्टर करो, पेमेंट करो, बाद में माई कोर्सेज पे क्लिक करो और आपका कोर्स चालू हो जाएगा। ठीक है, वेट करने की जरूरत नहीं है, जैसे पेमेंट करोगे 5 मिनट में कोर्स चालू हो जाएगा। एक बात ध्यान रखो कि डिसाइड करो तीनों में से किस प्लेटफॉर्म पे आपको वीडियोस देखनी है।
अगर आपने मोबाइल एंड्रॉयड ऐप पे देख रहे हो तो ऐसा नहीं हो सकता कि फिर आपको कि सर मैंने थोड़ी वीडियोस पे देख ली, अब मेरे को कुछ वीडियोस लैपटॉप पे देखनी है या ऐसा कुछ। तो एक प्लेटफॉर्म चूज़ कर लो किस पे आपको देखना है, उसी पे सब कुछ प्रोग्राम चलेगा आपका। ये बात हम कर रहे हैं वीडियो की। कौन सी वीडियो? पेड पार्ट की। क्योंकि देखो पीडीएफ तो टोटली फ्री है, पूरी की पूरी पीडीएफ टोटली फ्री है, वेबसाइट से डाउनलोड कर लो, Telegram channel से डाउनलोड कर लो, ठीक है। शुरू का पोर्शन यूट्यूब पे फ्री में है। बात हो रही है पेड वीडियोस की। वीडियोस, पेड वीडियोस आपको इस तरह से मिल जाएंगी। जैसे हम न्यू वीडियो डालेंगे उसके आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन पे क्लिक करो।